स्वागत है आपका अपने YouTube channel convent shiksha पर। बोर्ड पेपर के द्वारा गाइडलाइन जो जारी की गई है, उसमें जो एग्ज़ाम होने वाले हैं वो फरवरी लास्ट से होने वाले हैं। उसको देखते हुए सभी modelpaper आपके सामने धीरे धीरे एक एक करके आने वाले हैं और उन modelpaper को हम आपके सामने अपने यूट्यूब चैनल के द्वारा आपको बताते रहेंगे। तो सभी पेपर्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो आज का जो पेपर दिया गया है वो hindi model paper है, हिंदी का दिया गया class 10th का, ठीक है। तो पेपर को चलिए सॉल्व करते हैं, बताते हैं और इसको आप सॉल्व कर लीजिए और इसको क्लियर कर लीजिए। इससे आपका 25 से 30 नंबर का लगभग आपका एग्जाम में फंसेगा, ठीक है ना दोस्तों। तो चलिए बढ़ते हैं। पहला इंस्ट्रक्शन दिया गया है, पहले 15 मिनट अभ्यर्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिए जाएंगे। इसमें दो खंड होंगे और जो प्रश्न पत्र है इसमें ओ एम आर सीट भी दी जाएगी, जिसे नीले या काले बॉल पेन से विकल्प को भरना होगा, ठीक है। सबके सामने एक एक अंक दिया होगा, जिसका जितना अंक होगा प्रत्येक प्रश्न के सन्मुख उसके अंक निर्धारित होंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न आपका दिया गया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के कवि थे, ठीक है। पहला प्रश्न क्या है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के कवि थे, ठीक है। दूसरा दिया है, अजात शत्रु किस विधा की रचना है। अजात शत्रु जो है वो किस विधा की रचना है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करिए, दूसरे पार्ट में हम इसको पूरा सॉल्व करवाएंगे। नेक्स्ट क्या है, लहर किसकी रचना है, मुंशी प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, निराला, हरिकृष्ण प्रेमी। तीसरा है, शुक्ल युग की समयावधि क्या है, नीड़ का निर्माण किस विधा की रचना है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, भारत भारती किस विधा की रचना है, ठीक है ना। अगली क्या है, मधुशाला किसकी रचना है, भारत भारती किसकी रचना है, आधुनिक युग कब से कब तक शुरू हुआ, मतिराम किस युग के कवि हैं, हास्य रस का स्थायी भाव क्या होता है, ठीक है। तो जो इसमें सही विकल्प हो आप इसको लगा सकते हैं। फिर सोहत ओढ़े पीठ पत श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शयन पर आतप परियो प्रभात, उपरोक्त पत्र में कौन सा अलंकार दिया, उपमा अलंकार दिया गया है, ठीक है। रोला छंद में कितने चरण होते हैं, चार चरण होते हैं। आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग या अक्का। प्रत्यय में कितने भेद होते हैं, दो भेद होते हैं। पीताम्बर में कौन सा समास है, बाहुव्रीहि समास है। अच्छी का तद्भव क्या होगा, अच्छी, अक्षी, रोना। यण संधि। फलस शब्द का एक वचन विभक्ति क्या होगी, इसमें जो शब्द दिए गए उसमें से आपको टिक करना है, ठीक है। अगला है अपठत, अपठता, अपठंत, एक वचन प्रथम पुरुष, ठीक है। अगला है निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये आपका पैरा दिया गया है। यदि कोई बात नहीं है तो स्वभाव और रुचि में कौन से लोग मित्रता हो सकती है, ठीक है। चैप्टर का नाम क्या होगा ये आपको बताना। पहला उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है, ये पूरा चैप्टर आपको पैरा पढ़ लेना है, उसके बाद इसका संदर्भ लिखना। संदर्भ कैसे लिखोगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के इस फला पाठ से लिया गया और इसके लेखक जो हैं ये हैं, ठीक है। तो ये आपका सारांश हो जाएगा।
संदर्भ हो जाएगा, सॉरी। गद्यांश से रेखांकित अंश की व्याख्या करनी, जितने में आपकी अंडरलाइन की गई है इनको अपने शब्दों में उसकी व्याख्या करनी है, ठीक है। अगला क्या दिया गया है, लेखक के अनुसार समाज में किस विभिन्नता देकर लोगों को एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित करना है। तो इसको या तो अपने आप मन से लिख सकते हो जैसा आपके आसपास दिखाई पड़ता है, या तो जो इसमें दिया गया है पैरा में उसे पढ़कर आप इसमें से उत्तर निकाल सकते हैं, या तो आप दूसरा अथवा करके दिया गया वो कर सकते हो। हे भगवान, तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख ना मिलेगी। ये पैरा आपका पूरा दिया गया है। उसी तरीके संदर्भ इसका लिखना है। फिर गद्यांश में रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, यानी जितना अंडरलाइन दिया गया है उनको अपने शब्दों में लिखना है, आपका मोटिव क्या है इस पैरा को लेकर, ठीक है। फिर ममता पाठ का है, ठीक है। अगला है, दिए गए गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंग लंगे, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरा सुने गूंग पुन बोले, रंग चले सिर छत्र झड़ाई, ठीक है। ये सूरदास की कविता है, ठीक है। इसमें जो है उपमा अलंकार है, है ना। तो इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के सूर सारावली या सूरदास की जो भी रचना है उससे लिया गया, इसके लेखक सूरदास जी हैं, ठीक है। रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है, यानी जो बहिरो सुने गूंग पुन बोले रंग चले सिर छत्रसाई, इसका व्याख्या करेंगे कि सूरदास जी कहते हैं कि अगर श्री कृष्ण भगवान की कृपा हुई तो बहरा सुनेगा, गूंगा बोलेगा और जो भिखारी होगा वो पुनः राजा की भांति होकर चल सकता है। अलंकार मैंने बता ही दिया। मुनि सुंदर बैन सुधार साने, शयान शयनी है जानकी जानी भली, तिरछे कर नयन तिन्हे समुझ कछ मुस्काए चली। ये तुलसीदास की रचना है, ठीक है दोस्तों। तो इसको आपको क्लियर कर देना है, है ना। अगला आता है पांच नंबर में है, दिए गए गद्यांश में किसी का संदर्भ सहित हिंदी अनुवाद लिखना है। गद्यांश दिया गया, इसका हिंदी अनुवाद आपको लिखना पड़ेगा। ऐसा नगरी भारतीय संस्कृत संस्कृत भाषा केंद्र स्थलम अस्ति, यानी यह नगरी संस्कृत भाषा के संस्कृत का केंद्र स्थल है। इव ते संस्कृत वाग्यंत्र संस्कृत श्लोके आलोकम सर्वत्र प्रस्थान, और यहाँ पर सभी जगह संस्कृत के श्लोक सुनाई पड़ते हैं। मुगल युवराज दारा शिकोह अगत्यम भारतीय दर्शनाम शस्त्राणाम अध्ययनम अकरोत्, यानी मुगल दारा शिको, मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहाँ आकर दर्शन शास्त्र का अध्ययन किया था। तेषा ज्ञानेन च प्रभावित, वे उस ज्ञान से इतना प्रभावित हुए थे कि इस उपनिषद का उन्होंने पारसी अनुवाद भी करवाया था, ठीक है। ये अनुवाद हो गया, ठीक है, भारतीय संस्कृत नामक पाठ से लिया गया है ये, समझ गए दोस्तों। तो दो नंबर जो आपका आएगा वो संदर्भ का होगा और जो तीन नंबर आएगा वो व्याख्या का होगा। इसी तरह इसको भी करना है। फिर दिया है पद्यांश में मान हित्वा प्रिय भवति, यानी इसका अनुवाद क्या निकलेगा, यदि व्यक्ति अपना घमंड त्याग दे तो सबका प्रिय हो सकता हो, क्रोध हित्वा न सोचती, और क्रोध को त्याग दे तो सबका प्रिय हो सकता है। काम हित्वात् बहुत लोभ, और यदि वो अपनी काम काम वासना को त्याग दे तो वह सबका हित हो, हित, हितैषी बन सकता है। लोभ हित्वा सुखेन भवत, और यदि अपना लोभ त्याग दे तो वह सुखी रह सकता है। ठीक है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, सभी लोग सुखी रहें, सभी लोग मस्त रहें। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु ना कश्चित् दुख भाग भवेत्, और किसी को किसी प्रकार का कोई दुख ना हो। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अगले तरफ। अपने पाठ्य पुस्तक खंडकाव्य के निम्नलिखित प्रश्नों के एक उत्तर देना। इसमें आपको जो पढ़ाया गया हो, चाहे मुक्तिदूत पढ़ाया गया हो या ज्योति जवाहर पढ़ाया गया हो या इससे रिलेटेड आपको जो भी मेवाड़ मुकुट दिया गया हो उसमें आपको लिखना है। ठीक है, ज़्यादातर लोग क्या लिखते हैं गांधी जी से रिलेटेड, तो गांधी जी खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी का चरित्र चित्रण लिखना है। ठीक है, चरित्र चित्रण या गांधी जी कैसे थे, उनका स्वभाव कैसा था, उन्होंने देश के लिए क्या क्या किया, उन्होंने अपने जीवन में कौन कौन से काम किए, उसके बारे में आपको अपने शब्दों में लिखना होगा। ठीक है, और इसमें दोनों एक नंबर, कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें एक नंबर करना है दो नंबर करना है, तो इसमें एक और दो दोनों करना पड़ेगा। ठीक है ना, क्लियर है। बढ़ते हैं आगे। अगला आपका दिया गया है जीवन परिचय। जीवन परिचय आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद और आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इन तीनों में से कोई एक जीवन परिचय आपको करना पड़ेगा। ठीक है, तीन पांच नंबर का आएगा, जिसमें तीन नंबर में आपका रहेगा जीवन परिचय और दो नंबर में इनकी रचनाएं रहेंगी। ठीक है ना, तो ये ना हो जाए कि आप जीवन परिचय लिख दें और रचनाएं छोड़ दें, तो जीवन परिचय के नंबर ही मिलेंगे आपको। फिर अगला दिया गया है, इसमें से एक जीवन परिचय लिखना है, गोस्वामी तुलसीदास, सुमित्रानंदन पंत। इसमें भी क्या है, जीवन परिचय के तीन है और दो तुम्हारी रचनाएं के हैं। क्लियर ना। फिर अगला है, अपनी पाठ्य पुस्तक में कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखे जो प्रश्न पत्र में आया ना हो। आपको एक कोई श्लोक लिखना है, बहुत लोग क्या करते हैं दो तीन क्लास चार का जो याद होता है वो लिख देते हैं, तो उसके नंबर नहीं मिलते हैं। आपको अपनी बुक से जो याद कराया गया हो उसे आपको लिखना होगा। ठीक है, नेक्स्ट आपके क्वेश्चंस दिए गए हैं, निम्नलिखित में से दो प्रश्नों के उत्तर लिखना है। इसमें चाहे आप भारतीय संस्कृत मूले किम अस्ति या लिख सकते हो, पुरराजा काशित, चंद्रशेखरा काशित, वीरम केन पूज्य, इसमें से जो आपको सुटेबल लगता है आप उसको लिख सकते हैं। तो दो प्रश्न लिखने हैं, प्रत्येक प्रश्न के नंबर कितने हैं, दो दो नंबर दिए गए हैं। ठीक है ना, जितने आप लिखेंगे दो प्रश्न है मतलब चार नंबर आपको मिलेंगे। ठीक है ना। अगला क्या है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। या तो आप इसके लिख सकते हैं, या इसके, या इसके, या इसके लिख, चारों में से किसी एक का आपको निबंध लिखना पड़ेगा। क्लियर है ना। तो ऐसे ही आपका जो पेपर आएगा वो पेपर आपका ऐसा ही आएगा। ठीक है ना। अगला पेपर जो आएगा हम आपको उसको जल्दी से जल्दी प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है ना। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और पूरा वीडियो देखिए जिसमें, और इस पेपर को सभी लोग मिलकर तैयार कर लीजिए। इससे कम से कम आपका जो है बहुत ज़्यादा लगभग 25 से लेकर 30 नंबर तक इस पेपर से आपका आने वाला है। क्लियर ना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।